आप देख रहे हैं प्रहाट इस तरह से हमने खबर दिखाई थी कि जो यहां नशा मुक्ति नशा कुल लेकर जो है के उपोशन पर बैठने वाले लोग थे जो शारुक सय्यत यहां पर उपोशन पर बैठने वाले थे वो करीब 6 साड़े 6 बजे तक इस मंच पर कोई भी यहां मौजूद नहीं था लेकिन फिलहाल अब जो तस्वीरे हैं वो कुछ अलग तस्वीरे हैं हम आपको दिखा रहे हैं अब यहां पर जो एंसीपी के लोग हैं वो यहां पर मौजूद है वो नशे के खिलाफ जो है यहां पर उपोशन पर बैठने हुए है लेकिन फिलहाल जि इसने यह जो है नशे को लेकर जो है वो पोशन करने की जो बात की थी वो इस मंच पर क्यों नहीं है आके ऐसा है कि उन्होंने मंच पर उन्होंने एक आवान दिया था और हम सभी उसमें लिखा राष्टवादी विद्यारती संग वहां संगर्श महिला संग तो यह सब राष्टवादी के लोग है सिर्फ शारुक संगेत का नाम नहीं हो दो उसमें बाकी लोग जो थे इमरान का नाम है बाकी सब ली पर यहां पर किसी को बैठाना चाहिए जानकारी देने के लिए कि ऐसी इस्थिति हो गई है तो यहां पर कोई किस से संपर करेगा हमने तो सारुक से संपर करने की कोशिस की उनका फोन सुच ओफ आया उनकी तब्यद खराब है बहुत उनकी वालदा उनको उस्पिटल लेक खराब है कि जो इतना बड़ा उन्होंने आज मुंबरा शहर के लिए जो ड्रक्स फ्री मुंबरा करने का उन्होंने जो आवहान किया था पोसल पर बैठने के बात की थी ऐसे में वो आखिर यहां पर नहीं है क्या किसी तरह का उनके उपर कोई प्रेशर है या उनकी वाकई में तब्यद खराब है अगर तब्यद खराब है तो उन्हें किस तरह की तब्यद खराब है क्या बीमारी है डॉक्टर ने क्या बताया है हम किसी के प्रेशर से डरते नहीं, उनकी हकीकत में तवियत खराब है, नहीं तो कोई बड़ी बात नहीं थी, हकीकत में तवियत खराब है, इसी नहीं स्टूडन्ट विंग के बाकी लोग है, तो कल्वा प्रेसिडन्ट नहीं है, और हम लोग सभी नंसीपी के परिवार यहां मुझे ये बात मालूम पड़ी साले चार बज़े कि उनकी वालदा उनको जुपिटर हॉस्पिटल लेकी गई है जैसे हमने जो खबर दिखाई थी उस खबर में जो बताया गया था कि सारुक से हमने संपर करने की कुर्सिस की थी लेकिन उनका फोन नहीं लग रहा था सुइच ओफ आ रहा था लेकिन जिस तरह से यहां जो सानुप पठा ने उनका कहना है कि सारुक सेयद की तबियत खराब है इस वज़े से उनका फोन सुइच ओफ है और जुपिटर हॉस्पिटल में उन्हें इलाज कराने की बास सामने आ शारुक सेयद के भियाप पर मैं बताना चाहूगा यहां पर स्टुडेंट विंग के कम से कम 20 कारेकरता मोजूद थे और शारुक सेयद की हेल्थ के इश्यू के कारण वो यहां पर आने वाला नहीं था यह उनके नेत्रूत में किया जाने वाला कारेकरम था लेकिन उनके हे शारुक सेयद की तवियत खराब थी तो किसी को यहां जानकारी के लिए विठाना चाहिए आपको तवियत खराबती आपको इंफर्मेशन दे दिया बाकी उनके ब्याफ में सबी लोग बेटे और जब वो तवियत अच्छी होगी तो वो इन्शालला हो सकता है रात में आजाए एक कल आजाए लेकिन जो बीमार है उनको यहां लाके अच्छी बात नहीं है इसलिए हमने उन हमुली छोटे केस लगा रहे जाए इसीनिया वो जमानत पर जल्ली से भार हो रहे हमारी प्रशाशन से मांगे कि आप जो कर रहे उसमें तेजी लाए और जो मुमरा कौसा के अंदर जो नशा बेश रहे उनको एंड़ी पीस के माध्यम से ऐसा कर रहे की जाए कि उनकी सालों गली है परिसर है ये इसनेर नसे का सब से ज्यादा मामला यहीं से आता है तो आप अपने बाड में एसी माहर दो अलगर जिए और अब बेखता है जहां बीकता है पुलिस के दर से उनलोग ठिकाने बढ़ते लोगों की दर से वो ठिकाने बदलते तो प्रशाशन से हमारी यही मांगने जहां भी नशा बिकता है वहाँ पे करवाई की जाए और हमने जाए दरगा हो चाहे मुमरा हो जाए कौसा बे हर जगा पे नशे के विरोध में अंदोरन किया है आप इतियास उठा के देख लिजी हमने लोगों का मुह काला किया है और मुह काला करके एरिया में घुमाया है कि नशे को मुमरा कौसा के अंदर विकने नहीं देंगे हमारी यह अभी शुरुवात हो चुकी है कि अगर मुमरा कौसा के अंदर नशा बेचने वाले न अब एक एक करके सभी जो है कारकरता पदैदिकारी जैसे सेदली भाई साब भी यहाँ पर पहुंच गए है सेदली भाई साब जिस तरह से नशे को लेकर जो है आज यहाँ पर पोसंड किया गया है जो बता जारा जब तक मांग नहीं पूरी होगी तक तक बैठे रहेंगे करद मंदोलन का मामला है तो अब दीरे दीरे बढ़ेगा अभी दिखें एक नगर से भीका हमारी परवाग समीति की आगई विख्वर रोपनिक समीति की आगए है तमाम सब हमारे नगर से वख आ गे हैं इसारे यूटि के लोग आगे मुफ्ती सभा आ गे जरिशर भाई आ अब दीरे दीरे बढ़ेगा, राष्टवादी वेपा कारे करता की कमी नहीं है ऐसा ये गलत वो है कि हमारा स्टेज खाली रहेगा हमारे स्टेज पर तो इतने लोग रहते कि समझी में नहीं आता कि स्टेज किदर है तो ऐसा आप लोग मत फैलाओ खाली था, जो समय दिया गया था, उस समय के हिसाब से करीब 3-4 गंटा इस पर कोई नहीं था, करीब 6-6 बजे तक अरे हम इस देश के नागरी के, तो थोड़ा बहुत लेट लोट चलता है, इसमें क्या है जिसने ये सारुक सेयद जो है, उनका फोन भी सुच ओफ आ रहा था, हमें संपर करने की कोशिज भी की, लेकिन संपर नहीं सारुक सेयद की सायद वाइफ की तबियत खराब है, ऐसा मुझे मालूम पड़ा है अभी तो सानु भाइ बता रहे हैं कि सारुक सेयद की खराब है, तो सानु को मालूम पड़ा होगा, क्योंकि मुझे जहां तक अभी तक इल्म है, इतनी इल्म है, लेकिन शानु ने अगर भोला है, तो सही बोला होगा जिस तरह से आपने सुना कि सारुक सेयद की वाइफ की तबियत खराब है, और जहां सानु पठान का कहना है, कि सारुक सेयद की तबियत खराब है, कही न कहीं, जो निस्पी की लोग है, उनको खुद नहीं मालूम है, वाकई में कि सारुक सेयद की तबियत खराब है, या सा पूचा जाए तो आप किस तरह से जो है कारवाई की मान कर रहे हैं जो ड्रक्स का महां है इसा है कि वह सीरियस मामला है नौजवान बच्चे मर रहे हैं नौजवान पैतल कर रहे नौजवान बच्चे लूट रहे घसोट रहे आज मर्डर इतना आम हो चुका है कि कभी भी कोई भी किसी को मार सकता है चुकि नशे में उसको मालूम ही नहीं कि क्या है तो इसके उपर पुलिस कड़क करवाई करें वज़से हमारे सिनियर साहब अच्छे आप द रही है लेकिन मैं यह कहना मैं ड्रक्स की जो ठाना की जो ब्रांच है उसको मैं यह निवेदन करना चाहता हूं कि आप लोग इसको आके देखिए और यह माल कहां से आता है और सबसे बड़ी चीज मेडिकल स्टोर के उपर जो भी ड्रक्स बिकी जा रही है यह अपना जो न और मैं ऐसा मुमरा पुलिस सेशन के खिलाब बात नहीं करूँगा चुकि मुझे जहां तक इल्म है कि सीनियर साब बहुत सीरियसली होके काम करते हैं ड्रक्स के उपर लेकिन इस पे और काम होना चाहिए दूसरे हर जिम्मेदारी हम पुलिस के उपर भी नहीं दे सकते इस पुलिस के हर शेहरी की जिम्मेदारी है कि हमारे यहां गलत क्या हो रहा है सही क्या हो रहा है इस पे निगाह रखने की जरूरत है हम मोले के अंदर अगर पाच-चरसी लोग है तो हम उनकी कंप्लेंट करने के लिए डरते है कि वो मुझे मारेगा यह चीज अगर बढ़ते दिल के अंदर तो कहीं न कहीं नुकसा ने इसके लिए पूरे शहर को पूरे लोगो को सारे सियासी लोगों को तंजीमों को, मस्जिद के इमामों को सब को इसके खिलाफ बात करना पड़ेगा, एक माहौल खड़ा करना पड़ेगा तो इस चीज़ को हम रोख सकते हैं, किसी ए वो भी कारवाई करते रहते हैं लेकिन हर बार उनकी जगा बदली होना करना जिसकी वज़ा से आज जो हो रहा है तो यहां कहीं न कहीं हमारे लोकल लोगों की भी जिम्मेदारी बनती है कि हम महलने वाइस जो हमारी पहले कमेटियां थी वो एक्टिव हो जाए और जिस तरीके से पहले सबने एक होके नशा बंद करने की कोशिश की थी तो कहीं भी बंद होता नहीं जो एकदम आम हो रहा है उसको कहीं न कहीं कम किया जाए खत्म किया जाए यही हम पुलिस से मांग करते हैं। लोग बैठे हैं और यह जो उपोशन बे मुद्दत उपोशन है इनकी जब तक यह मांग कहना है कि जब तक इनकी मांग सासन पर सासन मंजूर नहीं करती है तब तक यह उपोशन जारी रहेगा। कैमरा मेर रह्मान के साथ इसलाम अदिन थान प्राटाइम्स मुम्रा। ताजा तर्न खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बिल आइकॉन दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें